नमस्कार मैं मृदूल मंदल क्लास्टर श्रेफ मेफ्यार होटल आपको सबको मालूम है जो मेफ्यार लगू नोडिसा का सबसे बड़ा होटल है पाइस्ट्रट डिलाक्स होटल है तो हमने यहापे खाने के लिए सारे आप्शन रखा है जैसे मुझे पेसिडेंट सेर हमारा ब पिक्षर है एंड चोकलेट चोकलेट तारा तरा का चीज है कांट्री का कोट सब लगा हुआ है इंडिवीजियल रूम में उनको फस्ट वेलकम कर रहा है वित वेलकम ड्रेंग्स का साथ है दिन जब हमारा बुफे में आएगा हमारा बुफे में क्या कहें मैं आपको पहले बाताता है टीपोर्ट में जो हमारा बुफे है इस सबसे बड़ा बुफे है औरिशा का स्टार्टिंग विद वेराइटी ऑफ सूप लाइप काउंटर में हमारा चाड भी है पास्ता भी है दिन बिरैनिस के लिए भी है दिन स्टर फ्राइग काउंटर रहे जब सलाड में जाता है तो हम लोग तरह तरह का लेटूस, ड्रेसिंग, चीज, इंटरनेशनल ब्रेट, ग्लुटन फ्री, अमरा ब्राउन ब्रेट, हाड ब्रेट, सॉफ्ट ब्रेट, सारे चीज हम लग रख देता है तो ड्रेसिंग का भी सब सेपरेट है जो फ्रूट्स का बारिया आता ह हम सेजनल फूरुड भी रखता है अभी जैसे लिची आ रहा है मैंगो आ रहा है एज वलाज इंपोर्टेट सारे स्लाइस फूरुड है दें ड्रेंग्स के लिए हमारा हेल्दी जूस बार है और बाकी मॉक्टेल और सब जो भी है स्पोर्ट्स रिलेटेड जो ड्रेंग्स है वो सारे हमने रख दिया है इसके लिए है और हमारा नॉन्वेज जो काउंटर है और स्नाक्स मिला के इतना बड़ा है जिसमें हम तीन-चार कुईजीन का है जो ग्लोबाल कुईजीन है कॉंटी इटालियान मैक्सिकन इंडियान का भी जो नॉर्मली पंजिया भी आनियान है अधर जो लोकल जो ओडिस्ता कुईजीन है वो नॉन्वेज भी सारे हमारा है तो इनका जो रिकॉर्मेंट है वो हमारा जो ऑफ्षन है उसका अंदर हमने थोड़ा इंकॉर्पोरेट किया अधर्वाइस हमारा बहुत बड़ा ऑफ्षन है तो जैसे साओध आफ्रिका है तो उनको जादा पेफरेंस इंडियान का नहीं है तो हमारा जो ग्लोबल कुईजीन है, औरिएंटल है, हमारा जो शेलाड डिस्पले का अंदर भी है हमने जैपनीस फूड भी रखा है शूशी बाब और भी डिस्पले किया है तो अपना औरियेंटल फूड में उनको रिकर्मे खिलाएंगे और हम मैनेजमेंट में डिजिशन लिया जो रोजों का टाइम है तो थोड़ा पीठास भी राखना है अज वेलाज शुगर फ्री एंड लेस शुगर का ड्रेज हेल्दी डेजर्ट होट डेजर्ट यसा हमने सारे ओफ्षन रखा है तो इतना सारे जो चीज है यह सारे उनका जो रिकॉर्मेंट हो इसके लिए हमारा लिए काफी मिनिममम है तो यह साब इंकलूड हो गया और थोड मैच है जिस दिन थोड़ा ट्रेनिंग है तो उनको थोड़ा बहुत खाने का रिकॉर्मेंट लेडल हेल्ड दिया इस टाइप का चीज आया है जो हमने कंसीडर करके थोड़ा मेनू रखा है उससे सब से है उनको थोड़ा है जो ऑलिव ओल से खाना पकाना है फीश होगा तो ज्यादा हुइट काइंड फीश होना सालमा ऐस टाइप का चीज है और रेड मीट ज्यादा नहीं है कोई भी मीट में विजीवल फैट दिखना नहीं चाहिए इस टाइप का है और डेजर्ट में थोड़ा फूरुट से सब ज्यादा है तो हमारे तरफ से इतना है थैंक यू झाल झाल झाल